नमस्कर दोस्तों आप लोग कैसे हैं आशा करता हूँ आप लोग अच्छी होंगे दोस्तों इस वक्त मैं राची में हूँ और सरदार पटेल पार्क घुमने आया हूँ तो दोस्तों पार्क में इंट्री हो चुका है दोस्तों इस वक्त यहाँ पर टिकट भी लगती है और ज देखते हैं यहां का खुबसूरत नाजारा का लूप उठाते हैं तो देखते हैं क्या है देखने को क्या-क्या मिलता है दोस्तों यह सर्दार पटिल पार्क हर्मू में है और यह चोटा सा पार्क है ज्यादा बड़ा नहीं है यह नगर निगम पार्क है इसमें फैमली लेकर गुमने लाइक बहुत अच्छा है देखिए बैठने का भी बहुत ती अच्छा यहां बेउस्था है देखिए दोस्तों यहां पर बच्चों का जूला लगा हुआ है यहां बच्चे बढ़िया से खेल सकते हैं देखिए इधर कैंटीन भी है खाने पिने का बेउस्था है इधर यहां और बच्चे भी बहुत थीक बढ़िया बच्चों के लिए खिलने के लिए जगा है देखिए जूला अगर अगर सब कुछ लगा हुआ है देखिए दोस्तों सरदार पटिल पार्क में अभी फूल तो नहीं खिला है लेकिन बहुत खुपसुरत पोधर प्यार हो गये हैं देखिए फूल लेकिन अभी फूल खिले नहीं है वो थी हरा भरा पार्क है दोस्तों वो थी खुपसूरत नाजरा से भरा है देखिए दोस्तों इस पार्क के बीचों बीच सरदार पटिल जी का बहुत बड़ा परतिमा अस्थापित किया गया है बहुत ही विशाल है और बहुत ही सुन्दर लग रहा है देखिए झाल झाल यह बहुत ही बड़ा पानी का टंकी है एक ठो और इधर दिखिए सोचाले भी है हाँ पर झाल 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 दोस्तों यह एक्सर्साइज के लिए लगे हुए है देखिए एक्सर्साइज मसीन लगा हुए है यह पर एक्सर्साइज भी कर सकते हैं सुबह सुबह देखिए दोस्तों बैटने का बहुत ही अच्छा बेवस्ता है यह फिमली लाइक कैंटीन है देखिए यह पर बैट सकते हैं बहुत ही खुब्सूरत नजारा के साथ यह कैंटीन में बैट के खाना खा सकते हैं है यहाँ पर बुजुर्ग लोग बैटने का बहुत ही खुब्सूरत तब्योस्ता है देखिए दोस्तों दोस्तों फाइनली पार्क घुम के बाहर निकल चुके हैं दोस्तों बताएगा कैसा लगा ये नगर निगम पार्क, सरदार पटेल पार्क, हर्मू दोस्तों कोमेंट में जरू बताएगा धन्यबाद